Hello everyone, I am your teacher for this question. Let me explain this question to you now. Find the volume of the cube whose entire page is 54 square meters. यहाँ पे देखिए आपको क्या कहा गया है, वॉल्यूम फाइंड करना है क्यूब का जिसका एंटायर पेज आपका 54 स्क्वायर मीटर है। दैट इज ये आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, सरफेस एरिया ऑफ क्यूब हो जाएगा आपका। तो यहाँ पे देखिए surface, surface area of cube ये हमारा यहाँ पे कितना है, 54 स्क्वायर मीटर स्क्वायर आपका हो जाएगा ये। अब देखिए यहाँ पे वॉल्यूम फाइंड करना है आपको, फाइंड क्या करना है, find the volume of cube. So यहाँ पे देखिए आप सरफेस एरिया ऑफ क्यूब ये आपका कितना होता है, ये आपका होता है six x square, where x हमारा क्या होता है, साइड होती है, साइड ऑफ क्यूब होता है आपका एक्स। तो यहाँ पे देखिए सरफेस एरिया आपको कितना गिवन है, ये आपका 54 है एंड ये आपका सिक्स एक्स स्क्वायर है। अब देखिए फिफ्टी सिक्स यहाँ पे क्या हो जाएगा, x square is equal to fifty four upon six that is equal to nine, ये आपका यहाँ पे नाइन आ जाएगा। एंड यहाँ से यदि मैं एक्स की वैल्यू निकालना चाहता हूँ तो ये अंडर रूट नाइन हो जाएगा, दैट इज हमारा यहाँ पे कितना आ जाएगा, ये आपका थ्री मीटर आपका आ जाएगा। तो एक्स हमें पता लग गया, साइड हमारी कितनी है, सो यहाँ पे राइट कर देंगे साइड जिसको हमने एक्स माना है इज इक्वल टू आपकी कितनी है, थ्री मीटर है आपकी। अब वॉल्यूम बात करते हैं वॉल्यूम की, तो फॉर्मूला आपका होता है वॉल्यूम ऑफ क्यूब ये आपका होता है एक्स की पावर थ्री, दैट इज यहाँ पे भी आपका एक्स क्या होता है, या जो आपका एक्स है ये आपकी होती है साइड, ये आपकी साइड होगी। तो यहाँ पे आपका कितना हो जाएगा एक्स की पावर थ्री, मतलब दैट इज थ्री की पावर थ्री एंड थ्री की पावर थ्री आपका कितना होता है ट्वेंटी सेवन, ये आपका आ जाएगा ट्वेंटी सेवन मीटर क्यूब। आंसर यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका, hence volume of cube is equal to 27 meter cube. I hope you understood the explanation. Thank you.